देश में तेजी से बढ़ते कोरोना वाइरस के शंकरमन और पुर्वी लदाख में चीन के साथ चल रहे तनाव के बीच आज परधान मंतरी नरेंदर मोधी एक बार फिर रेडियो पर मन की बात कारेकरम में देश वाशों के सामने अपनी बात रखेंगे माना जा रहा है कि परधान मंतरी मोधी 30 जून को अनलोक 1.0 के खतम होने के बाद देश में कोरोना शंकरमन की स्तती पर सरकार की आगे की रणनिती और चीन से बड़ी तनातनी को लेकर देश के सामने अपनी बात रखेंगे परधान मंतरी मोधी ने शनीवार को अपने ट्वीटर हैंडल से रविवार को शूबह 11 बजे मन की बात कारेकरम में पेश होने की जानकारी आम जंता गोदी बता दें कि मासिक रेडियो कारेकरम के 66 परसारण में परधान मंतरी कोई बड़ी बात कर सकते हैं सुत्रों के मताबिक परधान मंतरी मोधी मन की बात कारेकरम में चिन के मुद्य पर चर्चा कर सकते हैं क्योंकि भाजबा ने अपने सबी कारेकरताओं को हर हाल में इस कारेकरम को सुनने के लिए कहा है इसके साथ ही भाजपा के और से भी सबी कारेकरताओं के जमेदारी दी गई है कि प्रधारमंत्री मोधी की और से मन कीवात कारेकर में कही बात देश वाशियों तक पहुंचाएं ऐसे में उमीद की जा रही है कि देश में तेजी से बढ़ती कोरोना सिंक्रमन के मामले पर काबू पाने और चिन के साथ यूद किस्तिती की त्यारियों को लेकर पियम मोधी कोई बड़ी बात कर सकते हैं